हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम समास के बारे में जानेंगे। तो समास यानी कि दो या अधिक पदों के संयोग की प्रक्रिया को समास कहा जाता है। सामासिक शब्द कुछ विशिष्ट नियमों से पद जुड़कर जो नया शब्द बनता है उसे सामासिक पद कहते हैं। पूर्व पद सामासिक शब्द के पहले पद को पूर्व पद कहते हैं। उत्तर पद यानी कि सामासिक शब्द के अंतिम पद को उत्तर पद कहते हैं। मध्यम पद सामासिक शब्द के पूर्व पद और उत्तर पद के बीच के पद को मध्यम पद कहते हैं। विग्रह यानी कि सामासिक शब्द के पदों को अलग अलग करने की प्रक्रिया को सामासिक शब्द का विग्रह कहते हैं। समास के प्रकार। समास के कुल आठ प्रकार हैं, जिसमें पहला है द्वंद्व समास, द्विगु समास, मध्यम पद लोपी समास, उपपद समास, कर्मधारय समास, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास और आठवां बहुव्रीहि समास। जिसमें से पहले पहला प्रकार हम देखते हैं। तो पहला प्रकार है द्वंद्व समास। यह समास उभय पद प्रधान समास है, दोनों पद प्रधान होते हैं। विग्रह करते समय दोनों के बीच और, एवं, तथा, या, अथवा जैसे समुच्चय बोधक या विकल्प वाचक अव्यय रखे जाते हैं। उदाहरण देखते हैं, जैसे कि सुख दुख, तो उसका विग्रह होता है सुख और दुख। रा, राजा रानी, राजा और रानी। तीन चार, तीन या चार। लाल पीला, लाल अथवा पीला। भाई बहन, भाई तथा बहन। इस तरह जिस सामासिक शब्द का विग्रह करते समय और, एवं, तथा, या, अथवा जैसे समुच्चय बोधक अव्यय रखे जाते हैं उसे द्वंद्व समास कह, कहते हैं।